हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं BS Meena, वरिष्ठ प्रवक्ता, यांत्रिकी तकनीकी शिक्षा विभाग, राजस्थान। आज हम प्रॉब्लम सेशन में डिस्कस करेंगे 4-stroke engine के टर्निंग मोमेंट्स पर आधारित। आइए देखते हैं प्रॉब्लम क्या है। इस सिंगल सिलेंडर 4-stroke engine 300 चक्र प्रति मिनट पर कार्य करते हुए 20 किलोवाट शक्ति उत्पन्न कर रहा है। शक्ति अवघात यानी पावर स्ट्रोक जिसको बोलते हैं एक्सपेंशन स्ट्रोक, शक्ति अवघात में उत्पन्न ऊर्जा संपीड़न अवघात यानी कंप्रेशन स्ट्रोक में खर्च ऊर्जा की दुगनी है। सक्शन एवं एग्जॉस्ट स्ट्रोक्स में किया गया कार्य नगण्य है। कुल गति उच्चावचन माध्य गति का प्लस माइनस टू परसेंट तक सीमित रखा गया है। घुमाव घूर्ण को कंप्रेशन व एक्सपेंशन स्ट्रोक में त्रिभुजाकार मानते हुए गतिपालक पहिए का जड़ता आघूर्ण ज्ञात कीजिए। यानी फ्लाईव्हील का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपन को ज्ञात करना है। तो सबसे पहले देखिए क्या क्या जो है डाटा अपने पास है उपलब्ध। देखो एक तो पावर दे रखी है, वो पावर यानी पी बराबर मानते हैं अपन 20 किलो वाट है, ठीक है। और इसको वाट में लिखा तो 20 इंटू टेन की पावर थ्री वाट हो गया, ठीक है। और स्ट्रोक इंजन की जो माध्य गति दे रखी है, जो औसत गति है, वो 300 चक्र प्रति मिनट है, ठीक है। तो एन बराबर 300 आर पी एम, ठीक है। आगे दे रखा है शक्ति अपघात में उत्पन्न ऊर्जा संपीड़न अपघात में खर्च ऊर्जा की दुगनी है। यानी अपना जो कंप्रेशन स्ट्रोक होता है, कंप्रेशन स्ट्रोक में जितनी ऊर्जा खर्च होती है तो एक्सपेंशन स्ट्रोक में उससे दुगनी अपन को मिलती है। तो यानी जो एक्सपेंशन स्ट्रोक की ऊर्जा कितने बराबर है, 3 गुना ऑफ कंप्रेशन स्ट्रोक, ठीक है। तो वर्क डन जो एक्सपेंशन स्ट्रोक में बराबर 3 times work done at compression stroke, W E अपन मान वर्क डन एक्सपेंशन स्ट्रोक में मानते हैं और डब्ल्यू सी कंप्रेशन में, तो डब्ल्यू ई बराबर थ्री डब्ल्यू सी, ठीक है। और फिर नेक्स्ट है कुल गति का उच्चवाचन माध्य गति का प्लस माइनस दो प्रतिशत तक सीमित रखा गया। यानी फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड है जो N one minus N two है plus minus two percent of mean speed N, ठीक है, माध्य गति। तो N one minus N two बराबर प्लस माइनस टू परसेंट, यानी इसका डबल हो गया फोर इंटू एन की वैल्यू क्या है थ्री हंड्रेड अपॉन परसेंटेज है तो सौ, तो N one minus N two इस प्रकार अपना ट्वेल्व आ गया, ठीक है। ये चीज़ अपन को दे रखी है। अब इसमें दे रखा है कि इसमें जो है आपको ये है घुमाव घूर्ण कंप्रेशन एक्सपेंशन स्ट्रोक में, क्योंकि दो सक्शन और सक्शन एग्जॉस्ट स्ट्रोक तो अपन ने कार्य नगण्य माना है, नगण्य माना हुआ है, तो कंप्रेशन एक्सपेंशन स्ट्रोक में जो कार्य होता है उसको त्रिभुजाकार मानते हैं, ठीक है। तो अपन ने पहले पढ़ चुके हैं single cylinder 4-stroke engine का टर्निंग moment diagram. तो इसमें हॉरिजॉन्टल में अपन क्रैंक एंगल लेते हैं और वर्टिकल में टर्निंग मोमेंट, ठीक है। तो इसमें जो फोर स्ट्रोक, 4-stroke engine है तो इसमें आप जानते हो कि 720 डिग्री होता है, ठीक है, यानी 4 पाई होती है एक, जब जाके एक चक्र पूरा होता है। तो इसमें 4 स्ट्रोक है, तो पहला जो है पाई तक सक्शन स्ट्रोक, फिर 2 पाई तक फिर कंप्रेशन, 2 पाई से 3 पाई तक एक्सपेंशन और 3 पाई से 4 पाई तक एग्जॉस्ट स्ट्रोक। इस प्रकार ये साइकिल में 4 स्ट्रोक होते हैं, ठीक है। ये अपन ने हॉरिजॉन्टल इसमें मार्क करके ले लिया, ठीक है। अब इसमें दो उसका कंप्रेशन का त्रिभुजाकार, तो ये अपन ने कंप्रेशन का जो वो हो रहा है कार्य जिसमें जितना हो रहा है ये त्रिभुजाकार मान लिया, और इधर एक्सपेंशन, ठीक है, जो पावर स्ट्रोक का वो मान लिया अपने त्रिभुजाकार, ठीक है। तो ये अपना इस प्रकार टर्निंग मोमेंट हो गया। अब इसमें अपन जो है टी मीन लेते हैं, तो टी मीन की एक रेखा ये इधर इस प्रकार खींच दी। अब अपन पॉइंट मार्क कर देते हैं इसमें, तो इसमें जैसे A B C D E F G इस तरह अपन ये मार्क कर दिया। इधर angle pi 2 pi 3 pi 4 pi ये पहले मार्क कर दिए, ठीक है। और ये अपना जो है टी मैक्सिमम होगा, टर्निंग मोमेंट मैक्सिमम इस पॉइंट ए पर, तो ये इस तरह अपन डॉट डॉट करके ये शो हो रहा है, ठीक है। ये टी मीन मान लिया अपन ने, ठीक है। तो अब अपन देखते हैं इसमें कि वर्क डन पर साइकिल, तो वर्क डन पर साइकिल अपन निकालते हैं, मतलब प्रति चक्र कितना कार्य किया गया, तो वो बराबर होता है P into sixty upon N, ठीक है। तो यहाँ पर चूँकि 4-stroke engine है इसलिए एन की वैल्यू क्या होती है एन बाई टू, तो पी इंटू सिक्सटी, पी अपन को पता है twenty into ten power three, और ये sixty upon N by two, ये जो तीन सौ दे रखे हैं तीन सौ बाई टू, तो वर्क डन पर साइकिल आ गया अपना 8000 न्यूटन मीटर, ठीक है। अब नेक्स्ट अपन देखते हैं नेट वर्क डन पर साइकिल, ठीक है, मतलब नेट अपना कितना हो रहा है, ये तो वर्क डन पर साइकिल आ गया पूरा इसका पूरा स्ट्रोक का कि नेट, क्योंकि इसमें दो उसमें हो रहा है कंप्रेशन और एक्सपेंशन में, तो एक्सपेंशन में तो हमको पॉजिटिव उसमें है और कंप्रेशन नेगेटिव, क्योंकि यहाँ अपन को ऊर्जा खर्च करनी पड़ रही है और यहाँ पर ऊर्जा अपनी प्रोड्यूस हो रही है। तो नेट वर्क डन पर साइकिल क्या हो जाएगा, जो वर्क डन, जो एक्सपेंशन स्ट्रोक का work done minus compression stroke का वर्क डन, ठीक है। तो ये हो जाएगा W E minus W C, ठीक है। और अपन ऊपर देख चुके हैं डब्ल्यू ई बराबर कितना है थ्री डब्ल्यू सी, या फिर यूँ लिख सकते हैं डब्ल्यू सी बराबर डब्ल्यू ई अपॉन थ्री। तो यहाँ पर W E minus W C की जगह क्या रख देंगे डब्ल्यू ई अपॉन थ्री, तो ये क्या आ जाएगा two by three W E, ठीक है। तो ये अपन ने इक्वेशन सेकंड मान ली और वो फर्स्ट थी, तो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से अपन जो है, क्योंकि वर्क डन पर ये भी जो वर्क डन पर साइकिल है तो ये बराबर ये कर देंगे, यानी two by three W E बराबर क्या आ जाएगा 8000, ठीक है।
तो इससे जो है ये बराबर आठ हज़ार, तो डब्ल्यू ई का मान आ जाएगा बारह हज़ार न्यूटन मीटर, ठीक है। तो ये आपका बारह हज़ार न्यूटन मीटर आ गया। अब अपन देखते हैं कि जब एक्सपेंशन स्ट्रोक में किया गया कार्य, जो अपन अगर डायग्राम से देखें, ठीक है, तो एक्सपेंशन स्ट्रोक में किया गया कार्य, ये जो एक्सपेंशन स्ट्रोक है ये अपना, ठीक है, तो इसमें किया गया कार्य कितना होगा, इस ट्रायंगल का जो एरिया है, ठीक है, क्योंकि अपन जो टर्निंग moment diagram देखते हैं तो जितना एरिया जो होता है ये उस पर द्वारा किया गया कार्य होता है। तो, तो एक्सपेंशन स्ट्रोक किया गया कार्य ये मतलब area of triangle A B C, तो area of triangle A B C बराबर क्या होगा, area of triangle A B C का half into base into height, B C upon height कितनी, A G, B C into A G, ठीक है। बी सी की वैल्यू क्या है, बी सी है pi, two pi three pi, तो ये पाई है और इंटू ए जी। और एक्सपेंशन स्ट्रोक में अपन ने निकाला पहले किया गया कार्य बारह हज़ार, ठीक है, तो ये जो बारह हज़ार बराबर हाफ पाई ए जी आ जाएगा। तो यहाँ से अपन ए जी, ए जी क्या है, टी मैक्सिमम, जो अपन को टर्निंग moment मैक्सिमम प्राप्त हो रहा है, तो ये टी मैक्सिमम ये अपन को कितना आ जाएगा, इसको इस तरह यहाँ से निकालेंगे टू इंटू ट्वेल्व थाउजेंड हो जाएगा अपॉन पाई, तो ये आ गया सात हज़ार छः सौ अड़तीस न्यूटन मीटर, ठीक है। तो ये टर्निंग टी मैक्सिमम अपन को प्राप्त हो गया। अब अपन को निकालना है mean turning moment T mean, ठीक है। टी मीन कितना है यहाँ से एफ जी, देख रहे हो आप इस डायग्राम में एफ जी। तो क्योंकि टी मीन बराबर क्या होता है, work done per cycle upon crank angle per cycle, ठीक है। तो वर्क डन पर साइकिल कितना अपन ने निकाल दिया था, वर्क डन पर साइकिल आठ हज़ार निकाला हुआ है अपना, और क्रैंक एंगल कितना है four pi, four stroke engine है फोर पाई, तो इससे आ गया छः सौ सैंतीस, six hundred thirty seven newton metre. इसको आप इस तरह भी निकाल सकते हो, फॉर्मूला होता है P equal to two pi N T upon sixty, ठीक है। तो टी बराबर इससे भी आ जाएगा तो सेम वैल्यू आएगी, ठीक है। तो इस तरह अपन ने टी मीन भी अपन को ज्ञात हो गया, ठीक है। अब देखो अपन जो टी मीन के ऊपर जो है ये एरिया शो करता है एक्सेस एनर्जी का, ठीक है, और ये अपनी रिक्वायरमेंट एनर्जी होती है उतनी, तो अपन को टी एक्सेस जो निकालनी है <clears throat> यानी एफ की वैल्यू, तो एफ बराबर यहाँ डायग्राम आप देख रहे हो, ए एफ बराबर क्या है, A G minus F G, ठीक है ना, A G minus F G कर देंगे तो ये आ जाएगा। तो ये A G minus F G और ए जी अपन ने निकाल लिया सात हज़ार छः सौ अड़तीस जो टी मैक्सिमम है, ए जी टी मैक्सिमम है सात हज़ार छः सौ अड़तीस माइनस एफ जी, ठीक है। तो एफ जी कितना आ गया छः सौ सैंतीस जो अपन ने निकाला है मीन टर्निंग। तो यहाँ से अपन को जो एक्सेस टर्निंग ये हो गया सात हज़ार एक न्यूटन मीटर, ठीक है। अब अपन देखते हैं इस ट्रायंगल में, ये जो ट्रायंगल है ये वाला, ठीक है, इस वाले ये ए बी सी ट्रायंगल, तो इसमें देखते हैं जो ट्रायंगल ए डी ई और A B C similar triangle, ठीक है। तो यहाँ से अपन क्या कर सकते हैं, त्रिभुज के नियम अनुसार D E upon A F, D E upon A F बराबर क्या रख, रख सकते हैं, B C upon A G, ठीक है ना, बी सी अपॉन यहाँ से ये ए जी, तो यहाँ से डी बराबर क्या हो जाएगा, A P A F into B C upon A G, ठीक है। यहाँ से यह आ जाएगा आपका A F into B C into A G. तो यहाँ पर ये वैल्यू अपन ज्ञात कर ही चुके हैं, ए एफ की, बी सी की और ए जी की सारी वैल्यू अपन को पता है। तो ये अपन यहाँ पे ये रख देते हैं, जैसे ए एफ टी मैक्सिमम है, बी सी पाई है ही, और ए जी की वैल्यू अपन ने निकाल ली है सात हज़ार छः सौ अड़तीस, ये रख दिया। तो डी का मान क्या आ जाएगा two point eight eight radian, ठीक है। एंगल हॉरिजॉन्टल उसमें थीटा है तो डी इतना एंगल आ जाएगा two point eight eight radian, ठीक है। अब अपन देखते हैं मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी निकालते हैं। तो ट्रायंगल अपन देखा अभी जो ट्रायंगल है वो मैक्सिमम फ्लक्चुएशन है एक्सपेंशन स्ट्रोक में जो हो रहा है, पावर स्ट्रोक में जो एनर्जी मिलती है, तो वो फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी होगी वो area of triangle A D, ठीक है। उसमें जो टी मीन के ऊपर जो है अपना वो है, ठीक है। तो वो वहाँ से क्या आ जाएगा half of T into A, ठीक है। डी की वैल्यू आपको पता है कितनी आ गई टू पॉइंट एट एट, ठीक है। और ये ए एफ, ठीक है, half of D into F है तो ए एफ सात हज़ार एक, ठीक है। तो यहाँ से फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी आ गया दस हज़ार इक्यासी न्यूटन मीटर, ठीक है। मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी अपन ने निकाली एक्सपेंशन स्ट्रोक में ट्रायंगल से। अब मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी जो अपन मानते हैं E one minus E two बराबर क्या होता है, pi square upon nine hundred M K square into N one plus N two by two into N one minus N two, ये हम जानते ही हैं। तो यहाँ पर जो है सारी वैल्यू फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी कितनी आ गई ये दस हज़ार इक्यासी, तो ये यहाँ पर पुट कर दी pi square upon nine hundred और एम के स्क्वायर किसके बराबर, आई के स्क्वायर मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है आई, तो यहाँ आई रख देते हैं जिसको अपन को ज्ञात करना है, N one plus N two by two, इसकी जो मैथ गति है वो तीन सौ दे ही रखी है, N one minus N two अपन ने पहले ज्ञात कर ली, जो फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड है बारह, तो यहाँ से ये इसको आगे जब सोल्व करेंगे अपन तो ये आई की वैल्यू आ जाएगी, ये है two thousand sorry two hundred fifty five point two K G metre square, यानी दो सौ पचपन पॉइंट दो किलोग्राम मीटर स्क्वायर, ठीक है। धन्यवाद।